हलो मेरी यूटूब फैमिली कैसे हैं आप आपका मेरे चैनल में स्वागत है क्राथ विद इशुक्त आज मैं आपको क्रिष्णा चरण बनाना सिखाऊंगी जो बहुत ही असान और सिंपल है तो चलो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ड्रो की हुए क्रिष्णा चरण पर फैबिको लगा कर बोल पुट्टी डो लगाएं बोल पुट्टी डो बनाने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा पानी के साथ इसे सेट करें और पतली पतली लेयर बना कर धोती या ड्रेस की डिटेलिंग करें शेप देने के लिए आप ब्रश का यूज भी कर सकते हैं पहले हिस्से की तरह इस हिस्से को भी फैबिको लगा कर बनाना शुरू करें बनाने का यह दूसरा तरीका है आपको जो तरीका असान लगे उस तरह बना सकते हैं शेप देने के लिए गिले ब्रश का यूज करें और ये बनकर कुछ ऐसा लगेगा धोती या ड्रेस की फ्लेयर बनाने के लिए आप नाइफ का वियूज कर सकते हैं धोती के बोर्डर का डिजाइन बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये टूल यूज किया है डिजाइन बनाते हुए इसे सुन्दर रूप दीजिए अब बारी है क्रिशना जी के चरण बनाने की बोल पुट्टी लगाने से पहले खैवी को लगाना ना भूले बीच बीच में पानी से इसे सट करें और नाइप की साथा से इसको अच्छी शेप दें अब नाइप की से आता से उंगलियों की शेप बनाएंगे पहले पाउं की तरह अब हम दूसरे पाउं को भी कंप्लीट करेंगे अब हम बोर्डर बनाएंगे फैबी को लगाकर बोल पोर्टी की मोटिफ लेयर लेकर बोर्डर बनाते हैं बोर्डर बनाने के बाद नाइप की स्यायता से है, अब हम दिजाइन बनाएंगे आप चाहे तो जैसा आपको पसंद हो वैसा डिजाइन बना सकते हैं मैंने यह सिंपल डिजैन बनाया है अब बारी है पाइल बनाने की बोल पुट्टि की चोटी-चोटी गूर्या बनाकर पायल की डिजाइनिंग करें इसे कंप्लीट करने के बाद ड्राइ होने दे और कलर करना स्टार्ट करें मैंने यहाँ अक्रैलिक कलर यूज किया है बोल पुट्टि क्राप्तवर हमेश अक्रैलिक कलर यूज करें मैंने यहां धोती में यालो कलर किया है। आप अपनी पसंद का कलर कर सकते हैं। एक कोट करने के बाद सूखने दे और दूसरा कोट करे। जुरुत पड़े तो तीसरा कोट भी कर सकते हैं। और ऐसा गन्ने पर उसमें शाइनिंग आती है और वानिश की जुरुत भी नहीं पड़ती है. वोर्डर डिजाइनिंग में मैंने सबसे पहले डार्क ग्रीन कलर किया था जो मुझे बाद में अच्छा नहीं लगा तो मैंने उसे चेंज करकर रेड के साथ लाइट ग्रीन किया. कुमेट शेक्षिन में जुरूर बताएं मैंने ये ठीक किया या नहीं. यहां मैंने जितने भी कलर शेड यूज की हैं सभी अक्रालिक कलर हैं. मैंने यहां कुछ मीरर बोर्डर पे तविकोल की सैथा से लगाएं हैं. यह मीरर असानी से मार्केट में मिल जाते हैं. आप चाहें तो यह ओनलाइन भी मंगवा सकते हैं. धोती को सुंतर बनाने के लिए मैंने कुछ मीरर धोती में भी लगाएं हैं. जो की बहुत ही सुंतर लग रहे हैं. अब हमारा कृष्णा चरण क्राफ्ट बनकर प्यार हो गया है. और यह बनकर बहुत ही संदर लग रहा है. अब बस इसे लगाने की देड़ है. आपको यह क्राफ्ट कैसा लगा? प्लीज कमेक शेक्शन में जुरू बताइए. वीडियो देटने के लिए आपका धन्यवाद. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए. तैंक्यू फोर वाचिंग, बाइ-बा